नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में अपन JEE Main के क्वेश्चन वगैरह को डिस्कस करेंगे। बेसिकली मैथ्स में एक जो क्वेश्चन है एरिया अंडर द कर्व का, वो तो आते रहता है। तो उस क्वेश्चन को करने के लिए अपने को क्या क्या कॉन्सेप्ट की रिक्वायरमेंट होती है पूरा अपन डिस्कस कर लेंगे। यहाँ तक कि इस क्वेश्चन को अपन बहुत अच्छे से सॉल्व कर लेंगे कि ताकि उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आए तो अपन कर लेंगे उसको। तो उसके लिए अपने को उठाना पड़ेगा पेन एंड पेपर। तो चलो भाई।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
सो, जो क्वेश्चन आया था JEE Main 7 जनवरी Shift 1 Maths में, वो कुछ ऐसा था कि the area of the region enclosed by the circle x square plus y square equal to two. तो देखो, तो अपने को एक सर्कल दिया हुआ है, ठीक है। अच्छा, तुम इस क्वेश्चन को खुद से भी ट्राई कर सकते हो, उसके बाद वीडियो पॉज करके एक बार ट्राई कर लो, उसके बाद फिर इसका सोल्यूशन अपन देख लेना। तो देखो क्या है ना कि तुम्हें सर्कल क्या दिया था, x square plus y square equal to two, मतलब जो सर्कल की रेडियस होगी वो कितनी होगी, रूट टू होगी। तो अपन एक बार जिसका डायग्राम वगैरह बना लेते हैं, which is not common to the. अब देखो यहाँ पर एक ट्रिकी है, यहाँ पर एक फिशिंग है कि not common to the region, मतलब थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा दिया कि not common to the region bounded by the parabola y square equal to x and the straight line y equal to x। पहले क्वेश्चन को समझो। क्वेश्चन ये दिया हुआ है कि y square equal to x और और y equal to x ना, ये दोनों जो भी एरिया बना रहे होंगे, देख, देख लेते हैं अपन क्या बना रहे हैं एरिया। तो y square equal to x लगभग लगभग कुछ ऐसा पैराबोला होगा, और y equal to x जो होगी वो कुछ ऐसी कैसी कोई लाइन होगी y equal to x की, और ये जो है वो y square equal to x जो है पैराबोला, और ये क्या था अपना सर्कल था x square plus y square equal to two. अब देखो क्या बोल रहा है कि the area of the region enclosed by the circle, दो मिनट अभी नोट को भूल जाओ, ठीक है ना, नोट को दो मिनट के लिए भूल जाओ। अब पढ़ो क्वेश्चन को। तो the area of the region enclosed by the circle x square plus y square equal to two which is common to the region bounded by the parabola y square equal to x and the straight line y equal to x, मतलब y square equal to x और y equal to x और सर्कल, इनके कॉमन का, इनके तीनों के कॉमन का एरिया कौन सा होगा, ये वाला एरिया होगा कि नहीं होगा, ठीक है। कौन कौन सा, y square equal to x, line और सर्कल, इनके जो कॉमन एरिया होगा वो ये होगा। लेकिन यहाँ नॉट बोला, मतलब इस एरिया को छोड़कर जो एरिया बच गया है वो अपने को निकालना है। मतलब अपने को बेसिकली ये जो पूरा एरिया है ना, ये ये पूरा एरिया अपने को निकालना, पूरा एरिया, मतलब ये जो इन दोनों का कॉमन एरिया है ना उसको छोड़ के बाकी जो एरिया बच गया, जो मैंने ब्लैक से शेड किया वो अपने को एरिया निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, सिंपल है, अपन पूरा सर्कल के एरिया अपने को पता ही है सर्कल के एरिया क्या होता है, ठीक है। अगर मैं पूरे जो क्वेश्चन का जो आंसर है अगर उसकी बात करूं तो जो रिक्वायर्ड एरिया, रिक्वायर्ड एरिया की बात करूं, जो ये पूछ रहा है कि क्या होगा, विच इज नॉट कॉमन वाला जो एरिया है, तो क्या बोलूंगा मैं, जो सर्कल का एरिया है, ठीक है, सर्कल के एरिया क्या होगा, पाई आर स्क्वायर, रेडियस कितनी थी रूट टू, क्योंकि ये x square plus y square equal to r square के फॉर्म में होता है, तो आर कितना आ जाएगा रूट टू, तो पाई आर स्क्वायर, ठीक है, पाई आर स्क्वायर मतलब रूट टू का स्क्वायर, रूट टू का स्क्वायर मतलब टू, तो ये तुम्हारा क्या हो गया, सर्कल के एरिया हो गया। माइनस ये जो कॉमन एरिया है उसको अपन सबट्रैक्ट कर देते हैं। तो कॉमन एरिया कैसे निकालेंगे, देखो कॉमन एरिया निकालने का हमेशा एक ना, जैसे ये इस टाइप के जो क्वेश्चन आते हैं ना एरिया ऑफ द रीजन, इनमें एक कॉन्सेप्ट याद रखो कि हमेशा जो भी अगर मान लो तुम्हें कोई दो फंक्शन दिया हो, फॉर एग्जाम्पल तुम्हें एक फंक्शन कुछ ऐसा दिया हुआ है और जो दूसरा फंक्शन है उसको मान लेते हैं एफ ऑफ एक्स, और जो दूसरा फंक्शन है वो कुछ दिया हुआ है जी ऑफ एक्स। यहाँ कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं मैं। तो क्या करना होता है कि जो अपर हमेशा याद रखो अपर माइनस लोअर, मतलब जो ऊपर है, ठीक है, माइनस नीचे वाला, ठीक। तो ऊपर कौन है यहाँ पे एफ, तो हमेशा कैसे इंटीग्रेशन करेंगे, हमेशा एफ माइनस जी।
एक मिनट थोड़ा सा रुकना, एक छोटी सी अपडेट देनी है कि जो भी स्टूडेंट आईआईटी जेईई को टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, और अगर बहुत सारी जो भी एग्जाम जैसे MHTCET हो गई, या अगर फॉर एग्जांपल अगर अपन बात करें तो TSEMCET हो गई, ठीक है, इसके बाद अगर अपन बात करें कर्नाटका CET हो गई, तो इन सारे एग्जाम को जो भी स्टूडेंट टारगेट कर रहे हैं उनके लिए जो Unacademy है, ठीक है, वो बहुत बढ़िया फैकल्टीज़ लेके आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें जैसे अगर तुम आईआईटी JEE को टारगेट कर रहे हो तो यहाँ पर तुम सारी बैचेस से पढ़ सकते हो, स्ट्राइकर बैच कहाँ जहाँ भी तुम्हें कंफर्टेबल लगे सारी बैच से पढ़ सकते हो। तो पढ़ने के लिए तुम्हें बिल्कुल यहाँ पर टॉप फैकल्टी तुम्हें मिल रही है। तो अगर भैया अगर इसका Subscription लेना है तो मैं तो रिकमेंड करूँगा कि Subscription ना इसका वन मंथ का ही लेना अभी, ठीक है, कि एक बार वन मंथ लेके देख लो कि तुम्हें इससे फ़ायदा हो रहा है कि नहीं। अगर वन मंथ की अपन बात करें तो वन मंथ का जो इसका आईआईटी JEE का Subscription बात करोगे तो वो तो सेवन थाउजेंड का है। अगर यहाँ पर SHOBHIT2020 अगर कोड यूज़ कर लोगे तो तुम्हें जो है एक्स्ट्रा टेन परसेंट और डिस्काउंट मिल जाएगा, मतलब तुम्हें सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड ही फिर शो होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा जाएगा ना awesome you got ten percent off, तो SHOBHIT2020 code use कर लोगे तो ठीक। वैसे ये सेम केस अगर MHTCET को टारगेट कर रहे हो तो वहाँ पर भी जो भी उसका जो Subscription वगैरह वहाँ पर भी तुम्हें टॉप फैकल्टीज़ यहाँ पर देखने को मिल रही है, माइस्ट्रो बैच है यहाँ पर तो सभी के लिए, PCM PCMB सभी स्ट्रीम के स्टूडेंट के लिए, तो वहाँ पर भी तुम इनका Subscription ले सकते हो, वन मंथ का लो। तो एक बार कंसल्ट कर सकते हो, मैं अपना नंबर दे देता हूँ तुम्हें, eight seven seven zero one three three zero nine one, ये मेरा फ़ोन नंबर है। तो तुम इस पर फ़ोन लगा के पूछ भी सकते हो कि भैया ये Subscription ले रहा हूँ तो सही है कि नहीं है, ठीक है, पूरा करके पूरा अच्छे से कंसल्ट करके, क्योंकि यार देखो तुम इतना पैसा लगा रहे हो ना तो सही सही चीज़ में पैसा लगना चाहिए अपना, तो कंसल्ट कर सकते हो। अपना नंबर दिया, डिस्क्रिप्शन में भी अपना नंबर मैं मेंशन कर दूंगा, तो एक बार कोई भी अगर लगे Subscription लेने से पहले फ़ोन वगैरह लगा सकते हो, ठीक है। तो अब वापस बढ़ते हैं अपनी वीडियो पे।
अपर फंक्शन माइनस लोअर फंक्शन, तो ये तुम्हारा एरिया बाउंडेड निकल जाएगा। तो यहां पर देखो, यहां पर अपर कौन हुआ, यहां पर अपर हुआ तुम्हारा y square equal to x, लेकिन हमेशा ध्यान रखना कि y के फॉर्म में लिखते हैं, मतलब y निकालो उसका सबसे पहले, तो y क्या आ जाएगा, रूट एक्स आ जाएगा, ठीक। तो यहां पर अपन कैसे निकालेंगे, इंटीग्रेशन ऑफ रूट एक्स, ठीक है, माइनस ये अपर हो गया तुम्हारा, अपर वाला जो रूट एक्स होगा y square equal to x, तो इसको कन्वर्ट करोगे y के फॉर्म में तो रूट एक्स आ जाएगा ना, y equal to root x, ठीक। तो अपर वाला क्या हो गया तुम्हारा रूट एक्स, और लोअर वाला क्या हो गया लाइन, ये लाइन क्या है तुम्हारी y इक्वल टू एक्स, तो रूट एक्स माइनस एक्स, ये जो एरिया होगा ये बाउंडेड वाला एरिया होगा। बस इस चीज को सॉल्व कर लो। और ये इंटीग्रेशन के लिमिट, तो भैया लिमिट कैसे निकालेंगे, तो लिमिट के लिए देखो ये जो टच होगा वो तो जीरो कॉमा जीरो कोऑर्डिनेट पे टच होगा, ठीक है, या फिर अगर चलो ऐसे भी नहीं करना है कि भैया तो आप अंदाजा मार रहे हो, तो एक काम करते हैं y इक्वल टू एक्स और y square equal to x, इन दोनों को जो कॉमन सोल्यूशन होगा वही दो कोऑर्डिनेट लिख लेंगे अपने, ये वाला और यहाँ वाला, ठीक है। तो एक काम करते हैं इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं। तो कुछ नहीं करो, जो y square equal to x है ना, जैसे बता देता हूँ y square equal to x और तुम्हें y इक्वल टू एक्स, इन दोनों को क्या करना है, इन दोनों का कॉमन सोल्यूशन निकालना है। तो कॉमन सोल्यूशन कैसे लिख लेगा, कुछ नहीं करना है, y इक्वल टू एक्स इसमें डाल दो तो क्या हो जाएगा x square equal to x, मतलब x square minus x equals to zero, मतलब x into x minus one equals to zero, तुम्हारा x आ गया जीरो और वन, x आ गया जीरो और वन, तो y क्या आ जाएगा, simply y equal to x है तो तुम्हारा y भी क्या आ जाएगा जीरो और वन, मतलब एक कोऑर्डिनेट होगा जीरो कॉमा जीरो और दूसरा जो कोऑर्डिनेट होगा वो वन कॉमा वन होगा। अब देखो वन कॉमा वन ना सर्कल में भी डाल के देखो सेटिस्फाई कर रहा है, यस सेटिस्फाई कर रहा है, मतलब ये जो वन कॉमा वन है ना ये लाइन पे भी आएगा, पैराबोला पे भी आएगा और इस सर्कल पे भी आएगा। तो बस तुम्हारी लिमिट क्या हो जाएगी, जो एक्स की लिमिट है, अगर इसको अपन इंटीग्रेशन करें विद रिस्पेक्ट टू dx, और लिमिट कहाँ से हो जाएगी अपनी, एक्स कैसे वेरी कर रहा है अपना, एक्स इक्वल टू जीरो से जा रहा है तुम्हारा एक्स इक्वल टू वन, ठीक है, एक्स इक्वल टू जीरो से एक्स इक्वल टू वन तुम्हारी लिमिट जा रही है। तो बस यहाँ अब इस इंटीग्रेशन को सॉल्व कर लेते हैं अपन। तो सिंपली क्या हो जाएगा यहाँ पर टू पाई माइनस इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करोगे तो क्या बनेगा, रूट एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, मतलब एक्स की पावर वन बाई टू, तो एक्स की पावर वन बाई टू का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स की power one by two plus one मतलब थ्री बाई टू, और नीचे भी थ्री बाई टू आया, थ्री बाई टू मतलब टू बाई थ्री मल्टीप्लाई में, ठीक है ना। तुम्हें पता है ना एक्स की पावर एन का जो इंटीग्रेशन होता है वो क्या होता है, एक्स की पावर एन प्लस वन अपॉन में एन प्लस वन, तो वही सिंपली यहाँ पर अपन ने कर दिया, ठीक है। इसके बाद फिर माइनस एक्स, माइनस एक्स, यहाँ पर एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बाई टू, तो सिंपली बस अपने को इस ये अपन इंटीग्रेट कर दिया, इसमें सिंपली अपन लिमिट डाल देते हैं। तो सिंपली क्या आ जाएगा अपना टू पाई, एक मिनट तुम्हें दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा, थोड़ा सा इसको अपन फोल्ड कर लेते हैं, ओके। तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, simply two pi minus, okay इसमें वन डालो तो वन डालोगे तो क्या आ जाएगा टू बाई थ्री, वन की power three by two which is one, इसमें वापस वन डालो तो वन पे क्या आ जाएगा तुम्हारा वन बाई टू, ठीक है। हम्म, इसको थोड़ा बड़े ब्रैकेट में रख लेते हैं, माइनस और जीरो डालोगे तो सब खत्म हो जाएगा, जीरो पे तो सब जीरो ही हो जाएगा। तुम्हारा जो आया फाइनल वो क्या आया टू पाई माइनस, ठीक है, two by three minus one by two, simply अपने को ये करना है two by three minus one by two, तो थ्री टू जा सिक्स, टू टू जा फोर, फोर माइनस थ्री वन, मतलब टू पाई माइनस जो अपना आया वो आया two pi minus one by six. इसको थोड़ा सा एलसीएम वगैरह ले लो तो सिक्स जो है वो एलसीएम आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा तुम्हारा ट्वेल्व पाई और यहाँ आ जाएगा माइनस वन, तो ट्वेल्व पाई माइनस वन अपॉन में सिक्स। तो ऑप्शन देखते हैं, ये कोई ऑप्शन कौन सा है, ट्वेल्व पाई माइनस वन अपॉन में सिक्स, तो ऑप्शन बी इज करेक्ट, ठीक है।
सो जो ये area under the curve topic है ना, इसमें से आपको एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट ध्यान में रखना है, वो है कैसे बाउंडेड एरिया निकालते हैं। तो बाउंडेड एरिया निकालने का बहुत सिंपल सा रूल है, कुछ नहीं करना आपको, इंटीग्रेशन करना है। किसका integration, upper function minus lower function. I know ये पांच मिनट में अपने एक ही क्वेश्चन किया है, लेकिन यहाँ पर अपने क्वेश्चन नहीं किया है, यहाँ पर अपने कॉन्सेप्ट सीखा। एक बार आपको एक कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो गया ना, तो कोई भी क्वेश्चन आएगा जेईई में एरिया से रिलेटेड उसको आप कर लोगे। तो ऐसी वीडियो और देखना चाहते हो तो मुझे कमेंट करके बताना, मैं ऐसी हर जो क्वेश्चन आए हुए JEE Main में उनको अपन कंसेप्ट पहले समझेंगे, उसके बाद इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, इससे तुम्हारा रिवीजन थ्रू प्रॉब्लम हो जाएगा, आरटीपी बोलते हैं।